Starting में State का Work की वह उसका Primary function करना That means की War को Prevent करना और Citizens के Security को Ensure करना था लेकिन 20th Century के बाद इसमें परिवर्टा नो आया और पूरे World ने Welfare State के Concept को अपनाना Start किया जहांपे State का Work उसके Primary function के साथ साथ Secondary functions के साथ भी जुड़ जाता है functions के बढ़ने की वैसे State के उपर Pressure बना और यही Pressure Delegation of Power या Delegation of Authority की वज़े बनी तो आज के इस वीडियो में हम इसी Delegated Legislation की बात करने वाले हैं तो चलिए आरम से प्रारम करते हैं वैसे तो Delegation शब्द की कोई Proper Definition नहीं है लेकिन अगर इसके Meaning पे जाए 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 इसके शाब्दिक अर्थों पे जाए जाए तो इसका मतलब किसी भी दूसरे वैक्ति को अपने कामों के लिए Authorize करना है यानि अपने जो काम स्वयम के हैं वो किसी दूसरे वैक्ति को देना है क्योंकि ये Delegation Superior से Inferior की तरफ या Superior से Subordinate की तरफ होता है इसलिए इसको Subordinate Legislation भी बोलते हैं लेन के अंसार Delegation का मतलब किसी अन्य वैक्ति को Authority और Responsibility के साथ में Interest करना और साथी साथ वो अपने Performance को अपने Task को Better तरीके से कर पाए इस दिसले में Creation of Accountability को Create कर देना इसे ही Delegation कहेंगे एलन की इसी Definition से इस Delegation के Elements भी निकल कराते हैं जिनमें सबसे पहला Point Assignment of Responsibility दूसरा Point Grant of Authority और तीसरा Point Creation of Accountability है अगर सबसे पहले Point जो की Assignment of Responsibility है उसकी बात की जाएं तो ये Delegation का पहला Step पहला पाइदान होता है जिसके अंतरगत Superior अपने Inferior Authority को बुला कर उन्हें को एक Task देते हुए उन्हें उस Task को एक Given Time में Complete करने के लिए कहती है इसमें दूसरा Element Grant of Authority के अंतरगत जब उसे पहले स्टार्टिंग में Responsibility दे दी गई है तो उस Responsibility को पूरा करने के लिए उसे कुछ Authority की जरुथ होगी वरना वो Responsibility के ओर Theoretical रहेगी वो Practical नहीं हो पाएगी तो उसे Practical रूप में परिणर्थ करने के लिए Change करने के लिए उसे कुछ Authority भी Responsibility के According दी जाती है और तीसरा Point जो की Creation of Accountability है वो इस Delegation के ओपर एक Check की तरह काम करता है That means कि जो Superior Authority होती है वो अपने Inferior Authority के जो भी Work होते हैं जो भी Performance होती है उनको Time Time पर Check करती रहती है और इस तरह से वो Inferior Authority Superior के लिए Accountable रहती है That means कि अगर Inferior Authority कोई भी गलत करती है अपने Performance के सिसले में तो उस टाइम पर Superior Authority उनके खिलाफ कोई Provisions से टप कर सकती है अब आप यहाँ पर Responsibility और Accountability में थोड़ा सा Confuse हो सकते हैं इसलिए मैं आपको बता दूँ कि Responsibility एक Mental Term है जिसे देखा नहीं जा सकता है यह व्यक्ति के अंतर भावनों को परदर्शित करता है जहाँ पर Accountability एक External Factor है एक Physical Term है जहाँ पर यह व्यक्ति के Act को शो करता है तो अब हम बात करते हैं Delegation के Types के बारे में तो इन्हें हम तीन Classification में Divide कर सकते हैं जिनमें सबसे पहला General और Specific Delegation दूसरा Formal और Informal Delegation और तीसरा Reserve Authority और Delegated Authority है तो अब अगर इसमें सबसे पहले Classification General and Specific की बात करें तो General Delegation एक All-in-One Type का Delegation होता है जिसके अंतरगर जिस भी Authority को यह Delegate किया जाता है उसको Planning, Organizing और उसके साथ साथ Direction का भी अधिकार मिल जाता है That means कि अगर वो कोई Law Pass करते हैं तो उनको Execute करने का और उस सिलसले में उसको Check करने का भी अधिकार मिलता है जबकि Specific Delegation किसी भी Specific Task के सिलसले में होता है यह Particular in Nature होता है इसके साथ साथ यह Temporady होता है कुछ ही समय के लिए होता है और इसके साथ ही साथ जिस भी व्यक्ति को यह Delegate की जा रही है Specific Delegation के अंतरगत तो उसको कुछ Specific Task के साथ ही Specific Authorities मिलती है मारा Next Type Formal and Informal Delegation है जहाँ पे नाम सी आपको पता चला होगा कि Formal Delegation में एक बाकाइदा Formality के थुरू एक Particular Day पे किसी भी Authority को Powers Delegate की जाती है Legislation से Related Formal Delegation एक Task की Demand पे किया आते हैं अर्था जब भी कोई काम सामने आता है तो उस सिलसले में उससे Related Delegation किये जाते है Then Next Informal Delegation वो Delegation है जिसके अंतरगत अगर Emergency का कोई ऐसा Provision आ जाता है कि उसमें अचानक से कोई Decision लेना आवश्यक है उस सिलसले में अगर कोई Powers या Delegation किया जाता है Legislation से Related तो उसे Informal कहा जाएगा क्योंकि वो Time की Demand होती है और उस Time पे Instant एक Move लेना जरूरी होता है और हमारा सबसे Last Type जो की Reserve and Delegated Authority का है तो Reserve Authority वो Authority होती है जो किसी Organization या Organ के Basic या Fundamental Elements होते हैं और इन्हें Delegate नहीं किया जा सकता है इसलिए इनको Reserve Authority भी बोलते हैं और Delegated Authorities वो Authorities होती है जो Other than Reserve Authority होती है और जिनको Delegate किया जा सकता है सबसे Last Point में हम बात करते हैं इस Delegated Legislation के Control के मामले में तो इसमें दो तरह के Control होते हैं दो Points पे आते हैं जिनमें सबसे पहला Legislation का Control और दूसरा Judiciary का Control आता है Legislation का Control तीन स्टेज़ पे होता है जिनमें सबसे पहला स्टेज उस टाइम पे होता है जब किसी भी Authority को Responsibility के साथ साथ Authority दी जाती है पावर दी जाती है तो उस इसले में जो भी होती है Superior Authority वो एक Enabling Act बनाके इनकी Limitation सेट कर देती है कि भईया आपको इससे बाहर जाके कहीं वर्क नहीं करना है दूसरे स्टेज पे Legislation का Control Delegation पे इस तरह से होता है कि जब भी वो Authority कोई Law, By Laws या Regulation, Direction बनाएगी तो उस सिसले में उसको Superior Authority उनका Consent और उस पे उनका Supervision जरूरी हो जाता है और तीसरा सबसे Last जो है वो Publication के Case में आता है जो भी By Laws, Direction, Regulations बनाएगी वो Authority उनका Publication होना जरूरी है यहाँ पे Publication व्यक्ति के Public Opinion को Define करता है जिससे Publication के थूरू Public Response को भी जानने में Help मिलती है Judiciary Delegated Legislation के मामले में दो तरह से Control लगती है जिनमें सबसे पहला Point Ultra Virus के Provision के Case में है और दूसरा Exceeding of Jurisdiction के Case में है Ultra Virus का मतलब यह हुआ कि वो सारे Laws जो की Other Authority जो Subordinate Authority बना रही है अगर वो Constitution के Against हैं Inconsistent हैं तो उस सिलसले में Judiciary उसे Ultra Virus घोसित कर सकती है और वो X-wide हो जाएंगे जो दूसरा Point है Exceeding of Jurisdiction उसके अंत्रगत ऐसा ब्योस्था की गई है चूंकि Subordinate Authority को Enabling Act के थूरू कुछ Limitation सेट अप कर दिया जते हैं कि इसके बाहर जाके आप अपने Scope को आप अपने Powers को एक्ससाइज नहीं करेंगे और अगर वो इस केस में अपने Authority से बाहर अपने Jurisdiction से बाहर जाके अपनी Powers को Enjoy करते हैं तो उस केस में Judiciary को यह Right है कि वो Exceeding of Jurisdiction के Base पे उसको वाइड गोसित करेंगे I hope कि आपको इस वीडियो में Delegated Legend Legend के Meaning, Definition, Types और इसके Control समझ में आया होंगे Law and Constitutions and Related बाकी वीडियो के लिए बने रही हमाई साथ नमस्कार